बतब हैं हांसिल से लेगर क्या होटल ब्यूटिफूल तक आते आते लाइफ में मुझे इस तरह का चैलेंज नहीं लगा कि बहुत खतरनाग जर्णी रही हो यह ना इश्वर की करभा से यह रहा कि मतब कि अच्छा है कि लोगा में मतब थोड़ा बहुत जो भी टेलेंट है मे प्रेक्टर प्रडूसर उनकी किरपा है कि वो मुझे पहचान रखते हैं मेरे को पैचानते हैं और मुझे मेरा काम देते हैं कोई ऐसा रोल जिसने आपकी लाइफ को पूरितर से टर्न कर दिया वहां से एक एक रोल पहले था मिथ्या में उसके बाद एक रोल आया पान अब यह कि सोचते हैं कि मतलब कुछ खास किरदार दिये जाएं और मैं करता हूं उनको इस तरीके साथ आपने लगबग सभी छे स्टार्स के साथ भी काम तो कितना कौन सा ऐसा सुपर स्टार रहा है स्टार रहा है जिसको जिसको देखके रखता हो कि हाँ अब यह इस आदम साब से ले करके आपका आमिर खान और एक फिल्म की थी मैंने रनवी कपूर के साथ बेशरम लेकिन उसमें मैं आया नहीं मेरा सारा करेक्टर चौप हो गया उसमें लेकिन इन तीनों के ही साथ काम करते कर इन सुपरिस्टा लोगों के साथ काम करके मुझे बहुत अच्छा होता है और सब चीज बड़ी गतिम है तरीके से बहुत काईदे नियम के साथ हो जाती है तो बहुत च्छा लगता है होटल ब्यूटिफूल के बारे में और क्या कुछ रहस से खोलना चाहेंगे कुछ होटल ब्यूटिफूल का तो रहस अपने आप में यह है कि वो इतने सही समय में शुरू होके कंप्लीट भी हो गई ठीक है और इसके अंदर में क्या है कि मेरा और जॉनी भाई का एकदम तक्रार है इसमा बना हुआ है जॉनी भाई जो किरदार निबा रहे हैं वो मतलब उनके फोरफादर मतलब मेरे दादा जी और उनके दादा जी है ना वो 10% में रह गया तो यह हमारी एक लड़ाई जगड़ा एक जो चोंच लड़ती रहती है हमेशा और यह फिल्म को देखके ही मालम प्रदा की एट लास मैं इसमें सभलता हासिर करता हूं की नहीं